भारत मता की दिवाली का आज पावन तोहार है और हर किसी का मन करता है कि दिवाली अपने परिवार के लोगों के बीच में बनाए मेरा भी मन करता है कि मैं दिवाली मेरे परिवार जनों के बीच मनाने के लिए हर दिवाली मैं मेरे परिवार जनों के बीच मनाने के लिए आता हूँ कि आप मेरे परिवार जन कंट मैं आपका परिवार का साथे क्योगे यहां कि प्रजान मंत्री की रूप में नहीं आया तो कि मैं मैं आपके परिवार के एक सदस्य के रूप में आप सभी के बीच आना जो भाव अपने परिवार के बीच जाकर के होता है वो ही भाव मेरे मन में होता है और जब से मैं इस समयधानिक जिम्मेवारी को समाल रहा हूँ आज इसको बीच साल से बेतिक समय होगे बहुर लंबे अरसे तक मुझे बेश्वासियों ने इस प्रकार के सेवा का मौका दिया पहले गुजरावतवालों ने दिया बेश्वास ने दिया कि लेकिन मैंने हर दिवाली कि सीमा पर पैनात कि आप मेरे परिवार जनों के बीच विठाई कि आज मैं फिर आपकी बीच आया हूं कि आप से गनी उर्जा ले करके जाऊंगा नया उमंग ले करके जाऊंगा नया विश्वास ले करके जाऊंगा लेकिन मैं अकेला नहीं आया मैं मेरे साथ 130 करोर देश वाशियों के आशिरवाद आपको लेकर कर आया हो धेर सारा आशिरवाद लेकर कर आया हो आज शाम को दिवाली पर एक दिया आपकी वीरता को आपके शावर्य को आपके पराकरम को आपकी त्याग और तप्रस्या के नाम पर और जो लोग देश की रक्षा में जुटे हुए है ऐसे आप सब के लिए हिंदुस्तान का हर नागरीक वो दिये की जोद के साथ आपको अनेक अनेक शुब कामनाई भी देता रहेगा और आज तो मुझे पक्का विश्वास है कि आप घर पर बात करेंगे होज सका तो फोटू भी भेज देंगे और मुझे पक्का विश्वास आप कहें हाँ आ या रहा इस बार तो दिवाली कुछ और थी कहेंगे न देखेंगे आप रिलेक्स हो जाएए आप कोई कोई आपको देखते नहीं है आप चिंता मत किजिए आप ये भी बताएंगे न बठाए भी बहुत खाई थे नहीं बताएंगे तो बोलो ना साथियों आज मेरे सामने देश का जो वीर है देश की जो वीर बेटियां है वो भरत मा के ऐसी सेवा कर रहे हैं जिसका सवभाग्य हर किसी को नहीं मिलता है किसी किसी को ही मिलता है जो सवभाग्य आपको मिला है मैं देख रहा हूं मैं बैसूस कर रहा हूं आपके चहरे के उन मजबूत भावों को मैं देख रहा हूं आप संकल्पों से भरे हुए हैं और यही आपके संकल्प यही आपकी पराकरम की पराकाश्टा करने की भावनाएं चाहे हिमाले हो रेगिस्तान हो बरफिली छोटियां हो गहरे पानी हो कहीं पर भी आप लोग मा भारती का एक जीता जाकता सुरक्षा कवच्छ है आपके सीने में वो जज़बा है जो 130 करोड देश स्वाचियों को भरोसा होता है वो चैन की निंद सो सकते हैं आपके सामर्था से देश में शान्ती और सुरक्षा एक निश्चिन तता होती है एक विश्वास होता है आपके पराक्रम की वज़े से हमारे परवों में प्रकाश ठलता है खुशियां भर जाती हैं हमारे परवों में चांद लग जाते हैं अभी दिपावली के बाद गोवर्दन पूजा पुर्भया दूच और छट परव भी बिलकुल गिंती के दिनों में सामने आ रहा है आपके साथ ही मैं सभी देश वाचियों को नौशेरा की इस वीर वसुंदरा से इन सभी परवों के लिए देश वाचियों को भी बहुत बहुत सुब कामनाय देता हूँ देश के अन्य हिस्सों में बड़ी संख्या में लोग आज दिवाली का जब दूसरा दिन होता है तो नवबर्ष की भी शुरुआत करते हैं और हमारी यहां तो हिसाब किताब भी दिवाली के से पुरा होता है और दिवाली के दूसरे दिन से शुरू होता है खास करके गुजरात में कल नया साल होता है तो मैं आज नवशरा की इस बीर भूमी से गुजरात के लोगों को भी और जहां जहां नवर्ष मनाते उन सबको भी अनेक अनेक मंगल कामना आए उनके लिए देता हूँ साथियों जब यहां नौश्यरा की पवित्र भूमी पर उत्रा यहां की मिट्टी का स्पर्श किया तो एक अलगी भावना एक अलगी रोमांच से मेरा मन भर गया यहां का इतिहास भारतिय सेना की वित्ता का जैगोश करता है हर चोटी से उस जैगोश सुनाई देता है यहां का वर्तमान यहां का वर्तमान आप जैसे वीर जवानों की विर्ता का जीता जागता उदाहरन है विर्ता का जिन्दा सबूत मेरे सामन महजूद है नौसरा ने हर युद्ध का हर चद्म का हर सड्यंत्र का माकूल जवाब देकर कश्मीर और स्रीनगर के पहरी का काम किया है आज़ादी के तुरंद बाद ही दुश्मनों ने इस पर नजर घड़ा करके रखी हुई थी नौसरा पर हमला हुआ दुश्मनों ने उचाई पर बैठकर इस पर कब्जा जमाने की कोशिश की और हमी जो मुझे पूरा व्रुत्त देख वीडियो समय सारी चीज़ मुझे देखना समयने का मोका मिला है और मुझे खुशी है कि नौसरा के जाबाजों के शारियों के सामने सारी साजी से धरी की धरी रह गए दोस्तों भारतीय सेना की ताकत क्या होती है इसका एसांस दुस्मन को शुरूआ के दिनों में ही लग गया भाजी मैं नमन करता हूँ नोशारा के शेर ब्रिगेडियर महमद उस्मान को नायक जदुनात सींजी को जिनों ने देश की रक्षा के लिए अपना सर्वोच बलिदान दिया मैं पडाम करता हूँ लेपिनेंट आर आर राने को जिनों ने भारतीय सेना की जीत का नास्ता प्रसस्त किया था ऐसे कितने ही वीरों ने नौशेरा की इस धर्ती पर गर्वी की गाफाएं लिखी है अपने रक्त से लिखी है अपने प्राकम से लिखी है अपने पुर्सार से लिखी है देश के लिए जीने मरने के संकलक्वाँ से लिखी है अभी मुझे इमरा सोभागता कि दिवाली के इस पवीतर त्योहार पर मुझा आज दो ऐसे महापुरुसों के आशिरवाद प्राप्त करने का सौभाग है मेरा वो मेरे जीवन में एक प्रकार से अन्मोल दिरासत है मुझे आशिरवाद मिले स्री बल्देव सी और सी बसंद सी जी ये दोनों महापुरुष बाले कान में मा भारती की रक्षा के लिए होज के साथ कंध से कंधा मिलाकर के साधनों के अभाव के बीच भी और जब मैं आज सुन रहाता उनको वोही जज़बा था जी और वर्णन ऐसे कर रहे थे जैसे आज ही अभी से लड़ाई का मैदान चाहे हैं ऐसा वर्णन कर रहे थे आजहती के बाद हुए उद्ध में ऐसे अनेकों स्थानिये किश्वरों ने ब्रिगेडियर महमद उस्पान के मारदर्शन से बाल सैनिक की भूमिका निभाई थी उन्होंने अपनी जीवन की परवान न करते हुए उतनी कमरुम्र में देश की सेना के साथ कंजे थे कंधा मिलाकर के काम किया था सेना की मदद भी थी नौशेरा के सौर्य का इस सिलसला तब से जो सुरू हुआ न कभी रुका है न कभी जुका है यही तो नौशेरा है सर्जीकल स्ट्राइक में यहां की ब्रिगेड ने जो भुमी का निभाई है वो हर देश वासी को गौरों से भर देता है और वो दिन तो मैं हमेशा यहां रखते हुआ क्योंकि मैं कुट्ताय किया था सुर्यास्त के पहले कि सब लोट करके आ जाने चाहिए और मैं हर पल फोन की घंटी पर टिक टिका के बेटा हुआ था कि आखिर से आखिर मेरा जवान पहुंच गया क्या और कोई भी नुक्षान किये बिना कि मेरे वीर जवान लोट करके आ गए पराकरम करके आ गए शिद्धी प्रांप्त करके आ गए सर्जिकल स्ट्राइक के बाद यहां आशांती भेलाने के अंगिनत कुछ सिद्ध प्रयाच हुए आज भी होते हैं लेकिन हर बार आतंगवाद को महतोड जवाब मिलता है असत्य और अन्याय के खिलाब इस दर्ति में एक स्वाभावी प्रेणना है माना जाता है और मैं मानता हूँ यह अपने आप में बड़ी प्रेणा है ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने भी अग्यात वाज के दौरान अपना कुछ समय इसी क्षेत्र में व्यतित किया था आज आप सब के बीच आकर मैं अपने आपको यहां की उर्जा से जुड़ा हुआ मैसूस कर रहा हूँ साथियों इस समय देश अपनी आजादी के 75 वर्ष का पर्म मना रहा है आजादी का अमरत महोसो गुलामी के लंबे कालखन में असंख्य बलिदान देकर हमने यह आजादी हासिल की है इस आजादी की रक्षा करने का दाइत्वा हम सभी हिंदुस्तानियों के सर पे हैं हम सभी जिम्मेवारी हैं आजादी के अमरत कालब है हमारे सामने नए लक्ष है नए संकल्प है नई चुनोतिया भी है ऐसे महत्पपों कालखन में आज का भारत अपनी शक्तियों को लेकर भी सजग है और अपने संसाधनों को लेकर भी दुर्भागे से पहले हमारे देश में सेना से जुड़े संसाधनों के लिए ये मान दिया गया था कि हमें जो कुछ भी मिलेगा विदेशों से ही मिलेगा हमें टेक्नोलोजी के मामले में जुकना पड़ता था ज्यादा पैसे खरिश करने पड़ते थे नए हथियार नए उपकरन खरीदने होते थे तो प्रक्रियां सारों सांच चलते रहती थी यहने एक अफसर फाइल शुरू करें वो रिटायर हो जाएं तब तक भी चीज नहीं पहुंती थी ऐसा ही कालकंटा नतीजा यह कि जरुरत के समय हथियार फिर आपाध धापी में खरीदे जाते थे यहां तक कि स्पैर पांट के लिए भी हम दूसरे देशों पर निर्भर रहते थे साथियों डिफेंस सेक्टर में आत्म निर्भरता का संकल्प उन पुरानी स्थीतियों को बदलने का एक ससक्त मार्ग है देश के रक्षा खर्च के लिए जो बजेट होता है अब उसका करीब 65 प्रतिशत देश के भीतर ही खरीदी पर खर्च हो रहा है हमारे देश ने सब कर सकता है करके दिखाया है एक अभुत्पुर्वा कदम उठाते हुई अब भारत ने ये भी तैय किया है कि दोसों से ज़्यादा साजो सामान और उपकरान अब देश के भीतर ही खरीदे जाएंगे आत्मनिर भर भारत का यही तो संकल्पा है अगले कुछ महनों में इसमें और सामान जुड़ने वाले है देश को आत्मनिर्भर बनाने वाली ये पॉजिटिव लिश्ट और लंबी हो जाएगी इससे देश का डिफेंस सक्टर मजबूत होगा नएने हत्यारों उपकरों के निर्मान के लिए निवेश्ट बढ़ेगा साथ क्यों आज हमारे देश के भीतर अरजुन टैंक बन रहे हैं तेजस जैसे अत्याधुलिक लाइट कॉमबेक्ट एरकाप बन रहे हैं अभी विजया दस्मी के दिन साथ नई डिफेंस कंपनियों को भी राष्ट को समर्पित किया गया है हमारी जो ओडिनेंस सक्टरीज थी वो अब स्पेशलाइज सेक्टर में आदुनिक रक्षा उपकरन बनाएगी आज हमारा प्राइवेट सेक्टर भी राष्ट रक्षा के संकल्प का सार्थी बन रहा है हमारे कई नए डिफेंस स्टाट अप्स आज अपना परचम लहरा रहे है हमारे नवजवान 20-22-25 साल के नवजवान क्या क्या चीजे लेकर क्या रहे है गर्व होता है साथियों उत्तर प्रदेश और तमिल नाड़ु में बन रहे डिफेंस कोरिडोर इस स्पीड को और तेज करने वाले है यह सारे कदम जो आज हम उठा रहे हैं वो भारत के सामर्त के साथ साथ डिफेंस एक्सपोर्टर के रूप में हमारी पहचान को भी ससक्त करने वाले हैं साथियों हमारे सास्त्रों में कहां गया है को अतिभारह को अतिभारह समर्था नाम यानि जो समर्थ होता है उसके लिए अतिभार माइने नहीं रखता वो सहज ही अपने संकल्पों को सिद्ध करता है इसलिए आज हमें बदलती दुनिया युद्ध के बदलते स्वरूप के अनुसार ही अपनी शैन्य शक्ति को भी भणाना है उसको नए ताकत के साथ ढालना भी है हमें अपनी तैयारियों को दुनिया में हो रहे इस तेज परिवर्तन के अनुकुल ही ढालना ही होगा हमें मानू है किसी दम्हें हाती गोड़े पर लड़ाईया होती थी अब कोई सोथ नहीं सकता हाती गोड़े की लड़ाई रूप बदल गया पहले शायद युद्ध के रूप बदलने में दसकों लग जाते होंगे सतादिया लग जाती होगी आज तो सुबह एक तरीका होगा तो शाम को दूसरा तरीका होगा लड़ाई का इतनी तेजी से टेक्नोलोजी अपनी जगा बना रही है आज की युद्ध कला सिर्फ ऑपरेशन्स के तोर तरीकों तकी सिमित नहीं है आज अलग अलग पहलूँओं में बहतर तालमेल टेक्नोलोजी और हैबरीड टेक्टिस का उप्योग बहुत बड़ा फर्क डाल सकता है संगठी देतरत्व एक्षन में बहतर सामनवाए आज बहुत जरूरी है इसलिए बीते समय से हर्स्तर पर लगातार रिफार्म्स किये जा रहे है चीफ अब डिफेंस टाप की नियुक्ति हो या डिपार्टमेंट अब मिलिटर एफेर्स का गठम यह हमारी शैन्य सक्ति को बदलते समय के साथ कदम ताल करने में एहम रोल निभा रहे है साथियों आधुनिक बॉर्डर इंफ्रस्रक्टर भी हमारी शैन्य ताकत को और मजबुत करने वाला है सीमा वर्ती इलाकों की कनेक्टिविटी को लेकर पहले कैसे काम होता था यह आज देश के लोग आप सभी भली भाती जानते हैं अब आज लदाग से लेकर कहरोना चल प्रदेश तक जेसल मेर से लेकर कहन्नवान निकोबार दीप तक हमारे बोर्डर एडियाज में हमारे समुद्रिक तट पर जहां सामान या कनेक्टिविटी भी नहीं होती थी वहां आज वहां आधुरिक रोड बड़े बड़े टरनेल्स पूल और अप्रिकल फाइबर जैसे नेटवर्क बिछाए जा रहे है इससे हमारी डिप्लोइमेंट केपेबिलिटी में तो गुत्र शुदार हुआ ही है साइनिकों को भी अब भावत अधिक सुविदा हो रहे है साथियों नारी शक्ति को नए और समर्थ भारत के शक्ति बनाने का गंबीर प्र्यास बीते साथ सालों में हर स्रक्टर में किया जा रहा है देश की रक्षा के खेतर में भी भारत की बेटियों की भागिदारी अम नई बुलंदी के तरफ बढ़ रही है नेवी और एरफोर्स में अग्रीम मोर्चों पर तैनाती के बाद अब आर्मी में भी महिलाओं की भूमिका का विस्तार हो रहा है मिल्ट्री प्रुलिस के द्वारा बेटियों के लिए खोलने के बाद अब महिला अपसरों को पर्वानेंट कमिशन दे रहा इसी भागिदारी की विस्तार का ही हिस्सा है अब बेटियों के लिए नेशनल डिफेंस अकडेमी राष्ट्रिय मिल्ट्री स्कूल और राष्ट्रिय इंडियन मिल्ट्री कॉलेज जैसे देश के प्रीमियर मिल्ट्री संस्तानों के दरवाजे खोले जा रहे हैं इसी वर्स पंदरा अगस को मैंने लाल के लिए से ये भी गोशना की थी कि अब देश भर के सभी सैनिक स्कूलों में बेटियों को भी पढ़ाई का आउसर मिलेगा इस पर भी तेजी से काम शुरू हो गया है साथियों मुझे आप जैसे देश के रक्षकों की वर्दी में केवल अथा सामर्थ के ही दर्शन नहीं होते मैं जब आपको देखता हूँ तो मुझे दर्शन होते हैं अटल सेवा भाव के अडिक संकल प्रशक्ति के और अतुल्निय संबेदन शिल्ता के इसलिए भारत की सेना दुनिया की किसी भी दूसरी सेना से अलग है उसकी एक अलग पहचान है आप विश्व की सिर्थ सेनाओं की तरफ एक प्रफेशनल फोर्स तो है ही लेकिन आपके मानविय मुल्य, आपके भारतिय सहुस्कार आपको और उसे अलग एक असाधारन व्यक्तित्व के धनी बनाते हैं आपके लिए सेना में आना एक नोकरी नहीं है पहली तारीक को तंखा आएगा इसके लिए नहीं आए है आपके लिए सेना में आना एक साधना है साधना जैसे कभी रुशी मुनी साधना करते थे ना मैं आपके हरेक के भीतर वो साधक का रूप देख रहा है और आप मा भारती की साधना कर रहे हैं आप जीवन को सुल्चाई पर ले जा रहे हैं कि जिसमें एक सो तीस करोर देश स्वास्यों की जिन्दगी जैसे आपके भीतर समाहित हो जाती है यह साधना का मार्ग है और हम तो भगवान राम में अपने सर्वुच्च आदर्श खोजने वाले लोग हैं लंका विजय करने के बाद भगवान राम जब अवध्या लोटे थे तो यही उद्गोश करके लोटे थे अपी स्वानमै लंका नमे लक्ष्पन रोचते जनिनी जन्म भूमिश्य स्वरगाद अपी गरिये शी यानि सोने और समरुति से भरपूर लंका को हमने जीता जरूर है लेकिन हमारी ये लड़ाई हमारे सिद्धानत और मानवता की रक्षा के लिए थी हमारे लिए तो हमारी जन्म भूमिश्य हमारी है हमें वहीं लोटकर उसी के लिए जीना है अर इसलिए जब प्रभूराम लोटकर आए तो पूरी अयोध्या ने उनका स्वागत एक मां के रूप में किया अयोध्या के हर नर्नारी ने यहां तक की पूरी भारत वर्ष ने दिवाली का आयोजन कर दिया यही भाव हमें औरों से अलग बनाता है हमारी यही उद्दाद भावना हमें मानविय मुल्यों के उस अमर सिखर पर विराजमान करती है जो समय के कोलाहल में सभ्यताओं के हलचल में भी हडीग रहती है इतिहास बनते हैं इतिहास बिगड़ते हैं सत्ताय आती है सत्ताय जाती है सामराज आसमान छूते हैं डहते हैं लेकिन भारत हजारों साल पहले भी अमर था भारत आज भी अमर है और हजारों साल बाद भी अमर रहेगा हम रास को शासन सत्ता और सामराज्य के रूप में नहीं देखते हैं हमारे लिए तो ये साक्षात जीवनत आत्मा है इसकी रक्षा हमारे लिए केवल भवगोलिक रेखाओं की रक्षा भर नहीं है हमारे लिए राष्ट्र रक्षा का आर्थ है इस राष्ट्रिय जीवनतता की रक्षा राष्ट्रिय एकता की रख्षा और राष्ट्रिय अखंडता की रख्षा इसलिए हमारी सेनाओं में आकास छुता सावर्य है तो उनके दिलों में मानवता और करुणा का सागर भी है इसलिए हमारी सेनाओं केबल सिमाओं पर ही प्राक्रम नहीं जिखाती जब देश को जरुरत पड़ती है तो आप सब आपदा विपदा बिमारी महामारी से देश वाच्चों की हिवाज़त के लिए मैदान में उतर आते हैं जहां कोई नहीं पहुँचे वहां भारत की सेनाएं पहुँचे ये आज देश का एक अटूट विश्वास बन गया है हर हिंदुस्तानी के मन में से ये भाव अपने आप प्रगट होता है ये आगे न अरे चिंता नहीं अप हो गया लिए ये छोटी चीद नहीं है आप देश की घंड़ता और सार्व भौमिता के प्रहरी है एक भारत स्रेष्ट भारत के संकल्प के प्रहरी है मुझे पूरा भरोसा है कि आपके शावर्य की प्रेणा से हम अपने भारत को सिर्स उचाईयों तक ले कर जाएंगे साथियों दिपावली की आपको भी शुब कामना है आपके परिवार जनों को शुब कामना है और आप जैसे वीर बेटे बेटियों को जन्म देने वाली उन माताओं को भी मेरे प्रणाव है मैं फिर एक बार आप सब को दिपावली की अनेक अनेक शुब कामना है देता हूँ मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद